टीम इंडिया के आल राउंडर युवराथ सिंग और बॉलिवोड एक्ट्रेस हेजल कीच की रिसेप्शन पार्टी दिल्ली के ITC मौर्या होटल में दी गई चंडिगर में 29 नवंबर को संगीत और महंदी फंक्शन के साथ शुरू हुआ दोनों की शादी का जश्न इस रिसेप्शन पार्टी के साथ खत्म हुआ दिल्ली में हुई रिसेप्शन पार्टी में टीम इंडिया के वन डे और टी ट्वेंटी कप्तान महेंदर सिंग धोनी अपनी पतनी साक्षी धोनी के साथ पहुँचे और इसके साथ यून अटकलों पर भी विराम लग गया जिन में कहा जा रहा था कि योगराद सिंग के पिता योगराद सिंग की बातों से नाराज धोनी यूवी हेजल के किसी भी फंक्शन में नजर नहीं आएंगे वो और तलब है कि धोनी चंडिगर में संगीत और महंदी फंक्शन, गोवा में शादी के फंक्शन और दिल्ली में रिसेप्शन से पहले हुई पार्टी में नहीं दिखे थे इसके बात से कयास लगाए जाने लगे कि धोनी नाराज है और इसलिए यूवी के किसी भी फंक्शन में नहीं जाएंगे लेकिन धोनी ने नफवाहों को नकारते वे ना सर्फ यूवी की रिसेप्शन पार्टी में शिर्कत की बलकि यूवी हिजल के साथ फोटो भी खिचवाई यूवे की रिसेप्शन पार्टी में कई नामी हस्तियां पहुँची जिनमें सहारा ग्रुप के चेर्मेन सुबरत रॉय वित्तमंत्री अरुन जेटली, पूर्व कप्तान सौरब गांगुली, पूर्व विसफोटक बरलेबास विरेंदर सहवाग, पूर्व कप्तान कपिल देव भी पहुँचे वहीं टर्बनेटर, हरबजन सिंग भी अपनी पतनी गीता बसरा के साथ इस पार्टी में पहुँचे आपको बता दें कि पहले युवराज हेजल ने चंडीगर में सिख रीती रिवाज से शादी की संगीत समारों में टीम इंडिया के कई मेंबर पहुँचे थे उसके बाद गोव में युवी हेजल ने हिंदू रीती रिवाजों से शादी की गोव में ही शाम को युवराज ने एक शांदार पार्टी दी थी जिसमें सचिन तेंदुलकर, विराट अनुशका, जहीर खान, राहुल द्रविट, आशीश नहरा समेथ कई हस्तियां शामल हुई थी युवराज और हेजल ने अपने परिवार और अपने करीबी दोस्तों के दिल्ली के एक फाइव स्टार होटल में शांदार पार्टी का आयोजिन किया था युवराज ने अपने रेसेप्शन में शांदार शेरवानी पहनी हुई थी वही हेजल ब्लू रंग के हूपसूरत लेंगे में बहुत प्यारी लग रही थी आपको बता दें कि युवराज और हेजल की शादी का जशन तो महंदी नाइट से ही शुरू हो गया था चंडिगर में 29 नवंबर को शुरू हुआ जशन दो डिसंबर को गोवा में शादी तक पहुँचा गोवा में हिंदूरी ती रिवाज से दोनों ने साथ फेर लिये और इस जशन की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेर की गई